सुप्रभात बच्चों, आशा है कि आप सभी अच्छे होंगे। आज हम हिंदी व्याकरण में मुहावरे के बारे में पढ़ेंगे। तो आज का हमारा विषय है मुहावरे। बच्चों, बात कहने के दो तरीके होते हैं। पहला साधारण तरीका, दूसरा विशेष तरीका। जब हम अपनी बातों व्यक्त करने के लिए नॉर्मल वर्ड्स का यूज़ करते हैं, साधारण शब्दों का प्रयोग करते हैं, उसे हम साधारण तरीका कहते हैं। और जब हम अपने विचारों को व्यक्त करने के लिए विशेष कथन का प्रयोग करते हैं, उसे हम विशेष तरीका कहते हैं। जैसे दिए गए चित्र में राजू को बहुत गुस्सा आ रहा है तो साधारण तरीके से हम इस वाक्य को कहेंगे, राजू बहुत गुस्सा हो रहा है। और अगर हमें यही वाक्य विशेष तरीके से कहना हो तो हम कहेंगे, राजू गुस्से से लाल पीला हो रहा है। इस वाक्य में लाल पीला होना एक विशेष कथन है, मतलब लाल पीला होना एक मुहावरा है, जिसका अर्थ है बहुत गुस्सा होना। इस दिए गए चित्र में सिपाही खड़ा है और चोर भाग गया, मतलब सिपाही को देखकर चोर भाग गया। अगर हमें यह वाक्य साधारण तरीके में लिखना हो तो हम लिखेंगे, सिपाही को देखते ही चोर भाग गया। और विशेष तरीके में हम विशेष कथन का प्रयोग करते हुए वाक्य लिखेंगे, सिपाही को देखते ही चोर नौ दो ग्यारह हो गया। इस वाक्य में नौ दो ग्यारह होना एक विशेष कथन है, जो कि एक मुहावरा है। नौ दो ग्यारह होना का अर्थ है भाग जाना। तो बच्चों, इन दोनों वाक्यों में लाल पीला होना और नौ दो ग्यारह एक विशेष कथन है। तो बच्चों, भाषा में विशेष अर्थ प्रकट करने वाला कथन मुहावरा कहलाता है। तो आइए कुछ और मुहावरों के बारे में पढ़ते हैं। मुहावरे। कोल्हू का बैल एक ही कार्य से वास्ता। हाथ मलना पछताना। कान भरना चुगली करना। बाएं हाथ का खेल बहुत आसान कार्य। बाल बाल बचना बहुत मुश्किल से बचना। चिकना घड़ा पक्का बेशर्म। हवा से बातें करना बहुत तेज भागना। बातें बनाना बढ़ चढ़कर बोलना। आंखें खुलना होश में आना। उल्टी गंगा बहाना विपरीत कार्य करना। गाल बजाना डींग हाँकना। गोलमाल करना गड़बड़ करना। घाव पर नमक छिड़कना परेशान व्यक्ति को और परेशान करना। दांतों तले उंगली दबाना हैरान रहना। छक्के छुड़ाना बुरी तरह हराना। कलेजा ठंडा होना शांति होना।
अक्ल का दुश्मन मूर्ख। खरी खोटी सुनाना, बुरा भला कहना। भीगी बिल्ली बनना, डर जाना। घोड़े बेचकर सोना, निश्चिंत होना। नाको चने चबाना, बहुत परेशान होना। कलेजे का टुकड़ा होना, बहुत प्रिय होना। छाती पर सांप लोटना, जलन या ईर्ष्या होना। रेत उड़ाना, घबरा जाना। नौ दो ग्यारह होना, भाग जाना। तो बच्चों, आपको यह सभी मुहावरे अपनी हिंदी व्याकरण की कॉपी में लिखने हैं और याद भी करने हैं। धन्यवाद।